Our next topic is diversity. It could be social diversity, racial diversity, physical diversity. There are lots of diversities in human beings. So हमने अपने बच्चों की Diversity के साथ दो तीन बातें हैं जो इम्पोर्टेंट हैं करना है। पहला तो ये कि उनकी अपनी Diversity को एज ए एजुकेटर हमें तस्लीम करना है, एक्सेप्ट करना है। और सारा वहीं से शुरू होता है उस्ताद से कि वो बच्चों की Diversity को एक्सेप्ट करेगा और फिर दूसरों की Diversity एक्सेप्ट करने में उनकी मदद करेगा। और दूसरा ये है कि हमें आ, उनको जो उनके फेलोज़ हैं उनकी Diversity को एक्सेप्ट करने के लिए कहा जाएगा और फिर जो स्ट्रैटेजीज़ या इंस्ट्रक्शंस हम उनको दे रहे हैं उसको उस बच्चे की Diversity के साथ मैच किया जाएगा। So early childhood is the ideal time to begin emphasizing the importance of diversity. So equity and inclusion. यहीं से इब्तदाई बचपन से आप उनकी Diversity के बारे में उनसे बात करें। कई जगह ये लिखा हुआ है कि जी अगर आप Diversity के बारे में उनको बात करेंगे तो शायद वो और ज़्यादा जो है इस तरह का बिहेवियर करेंगे। ऐसा नहीं है, बल्कि अगर उनको Diversity के बारे में बात की जाए तो उनको फिर हर जो नया चेंज्ड पर्सन होगा या चेंज्ड हालात होंगे उसको समझने में उनको आसानी होगी। तो हम ये कहते हैं कि वहीं से इब्तदाई बचपन से उनको बताया जाए कि लोग डाइवर्स होते हैं, आप भी एक मुख्तलिफ़ शख्सियत हैं और आपके इर्द गिर्द के भी लोग डिफरेंट हैं और फिर हम सब ने मिल के साथ चलना है। तो जो डिफरेंट कल्चरल बैकग्राउंड्स हैं उनको समझने और उनको एक्सेप्ट करने की उनको तरबियत दी जाए। फिर ऐसा ये है कि सबको किसी एक दायरा कार के तहत लाया जाए। जैसे हमारे जो लीडर थे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उन्होंने भी कहा था कि कोई पंजाबी, बलोची, पठान नहीं हो, तुम सब पाकिस्तानी हो। तो ऐसी सूरत में हमें उन सब बच्चों को बताना है कि हम सारे एक ही कौम के मेंबर हैं और ये हमारा मुल्क है या ये हमारा दीन है, और इस तरह से हमने उनको किसी एक छतरी तले लाना है। ये भी आप कह सकते हैं कि आप किसी एक क्लास के बच्चे हैं, एक स्कूल के बच्चे हैं, ताकि कोई यूनिटी का, इत्तेहाद का या कम्युनिटी बनाने का एक अंसर उनके बीच में आ जाए। ऐसी सूरत में जो पीछे रह गए हैं, जिनके अंदर कोई कमी है या डेफिशिएंसीज है, उन लोगों को आगे लाना, उनकी मदद करना और उनको साथ लेके चलना इस, इस ये सिखाना पड़ेगा हमने अपने छोटे बच्चों को। There are four major principles of the Reggio Emilia approach that teachers uh, can originally introduce positive discussions about diversity. तो ये जो हमारी Reggio Emilia approach है, ये हमें Diversity को uh, इन जो एक्सेप्ट करने में और उसको uh, बाकायदा एंटरटेन करने में हमें मदद देती हैं। तो इस इसमें क्या चार चीज़ें हैं जिनके ऊपर हम फोकस रखेंगे। एक तो इमरजेंट करिकुलम के करिकुलम में।
चूँकि डाइवर्स हैं हमारे क्लाइंट, हमारे बच्चे डाइवर्स हैं, तो हमें करिकुलम में हर तरह की वो एक्टिविटीज़ और वो कंटेंट रखना चाहिए जिनसे मुख्तलिफ़ जगहों से हमारे बच्चे ताल्लुक़ रखते हैं या मुख्तलिफ़ उनके मिजाज हैं उनसे वो ताल्लुक़ रखते हैं। तो सबसे पहला तो ये कि करिकुलम को ही एक नए सिरे से तरतीब दिया जाए जिसमें सबको बराबर की स्पेस मिले। जैसे जेंडर है, बॉयज़ की बात भी हो रही हो, गर्ल्स की भी बात हो रही हो, हर रेस की बात हो रही हो, हर कल्चर की बात हो रही हो। फिर इन डेप्थ प्रोजेक्ट्स, प्रोजेक्ट्स यहाँ मतलब ये है कि जो हमारे छोटे बच्चे हैं उनके साथ ख़ास तौर पे करीब होके इस तरह की बात की जाए कि भाई जहाँ वो मुख्तलिफ़ तरह के बच्चों के साथ मिल के ग्रुप करें और मुख्तलिफ़ ज़बानों के साथ मिल के बैठ के बात करें और ताकि उनके अंदर जो दूरियां हैं वो दूर हों। फिर है रिप्रेजेंटेशनल डेवलपमेंट। ऐसी सूरत में भी आप बच्चों की जो डेवलपमेंट है उसमें उनकी अपनी भी हैसियत वो मनवाते हैं और दूसरों की हैसियत को भी वो मानते हैं, और जो मुख्तलिफ़ कैरेक्टर्स हैं, जो मुआशरे के मुख्तलिफ़ तबके हैं, उन सब की रिप्रेजेंटेशन उसमें शामिल होती है। मसलन कोई खेल है तो उसमें भी आप जो ग्रुप बनाएंगे उसमें जेंडर को भी आप रखेंगे, अगर कोई सोशियो इकोनॉमिक डिफरेंसेस हैं तब भी रखेंगे, अगर बच्चे कोई डिफरेंटली जो वो है एबल है उस बच्चे को भी आप उसमें शामिल करने की कोशिश करेंगे ताकि आपका एक डाइवर्स और अच्छा ग्रुप बनाए और फिर उनके बीच में कोलैबोरेशन जो है वो आपको पैदा करनी है कि मिल के काम करना है। ये सब आप टीम हैं, आपने एक से एक साथ ये खेल खेलना है या एक साथ आपने कोई छोटी चीज़ बना के देनी है। तो अब टीचिंग स्ट्रैटेजीज़ जो Diversity को मज़ीद एंटरटेन कर सकती हैं, जो Diversity को दूसरे लफ्ज़ों में मिटिगेट भी कर सकती हैं या एक्सेप्ट कर सकती हैं, वो क्या है? सबसे पहला तो फ़िज़िकल एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट ऐसा हो जिसमें हर तरह के बच्चे, हर तरह के लोग, हर तरह के कल्चर से लोग हों। तो एनवायरनमेंट भी कोई इतना स्पेसिफिक किसी एक क्लास या एक तबके के लिए नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर पहले से ही एनवायरनमेंट ही हम ऐसा तरतीब देंगे कि ये इलीट क्लास के लिए है और ये पुअर क्लास के लिए है, तो वहाँ हम किसी Diversity को ख़त्म करने का सोच नहीं सकते। फिर टॉयज़, प्ले एंड सेलिब्रेशंस, ये सब मिलके सबकी मलकियत होने चाहिए, सबको मिलके इनको इस्तेमाल करना है, सेलिब्रेशंस में सबको इकट्ठा रहना है और इस तरह से ये सारी जो एक्टिविटीज़ हैं ये ग्रुप में की जाएंगी और ये ग्रुप्स जो होंगे दे कुड बी डाइवर्स। फिर है जी इंटरेक्शंस एंड एटीट्यूड्स। तो जो ग्रुप बनेंगे उनमें बच्चे एक दूसरे से कैसे पेश आ रहे हैं, पेरेंट्स और केयर गिवर्स और टीचर्स उनसे किस तरह से पेश आ रहे हैं, वो किसको कितनी अहमियत देते हैं और कैसे उनको आपस में मिलजुल के रहने की तरगीब दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं ये बड़ी अहम हैं। इनके थ्रू हम Diversity को एक्सेप्ट भी करेंगे और बच्चों को Diversity के जो जो भी मुख्तलिफ़ तबके होंगे उनके साथ चलने के लिए भी हम उनको तरीके सिखाएंगे, ताकि जो जब बाद में वो एक बालिग मुआशरा बनाएं तो वहाँ भी वो लोगों के अंदर जो तफरीक है वो ख़त्म कर सकें।